दो देश, भारत और Bangladesh. सबसे पहले ब्रिटिशर्स के साथ लड़कर जीता स्वतंत्रता संग्राम और फिर Bangladesh का दोस्त कहलाए जाने वाला भारत। पाकिस्तान के साथ बंटवारे के बाद East Pakistan से निकालकर मदद करता है Bangladesh का जन्म दिलवाने की, जिसका इतिहास अपने आप में गवाह है। जिसके बाद भारत अपनी आजादी के बाद 75 साल के सफर में अपनी प्रगति की गति को तेज करता हुआ आज के युग के एक नए और आधुनिक भारत के रूप में उभर कर सामने आया है, जिसकी तस्वीर global India के नाम से बड़े कैनवास पर बनाई जा रही है। फिर भी भारत ने अपने पड़ोसी देशों से अपना पुराना ऐतिहासिक दोस्ताना कायम रखा है, जिसके चलते आज भी अगर Bangladesh के साथ भारत के रिश्तों की बात की जाए तो दोनों एक दूसरे के साथ एक हमसफर के रूप में स्ट्रैटेजिक और ट्रेड के क्षेत्रों में जियोपॉलिटिकल रिलेशंस आगे बढ़ाते नजर आते हैं, जिसकी झलकियां समय-समय पर भारत के प्रधानमंत्री और Bangladesh की प्रधानमंत्री के बीच मुलाकातों के सिलसिले से दिखती रहती हैं, जिसका हाल ही में जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी के दौरान भी एक बड़ा उदाहरण निकलकर सामने आया है। और अगर थोड़ा सा पूर्व में Bangladesh और भारत के बीच border issues को लेकर बात की जाए, जिसमें इलीगल घुसपैठ को पिछले दिनों गंभीरता से लिया गया है, जहां पर news reports के मुताबिक 2015 के दौरान India और Bangladesh की समस्या का समाधान 100 Amendment of the Constitution of India को पास कर निकाला गया था, जहां पर दोनों देशों के बीच एक सही मायने में सीमा रेखा के मैप के मुताबिक border areas पे स्थित Enclaves का आपस में एक्सचेंज किया गया था, ताकि एक सही सीमा रेखा को दोनों देशों के बीच निर्धारित किया जा सके, जिससे अवैध घुसपैठ, smuggling और किसी भी टेररिस्ट एक्टिविटीज को रोका जा सके, जो कि काफी समय से पेंडिंग दोनों देशों के बीच एक बड़ी समस्या का बड़ा हल माना जाता है, जिसे 2015 की मुकर्रर तारीख पर किया गया। ऐसे में अब हाल ही में Nepal की एक खबर के बाद Bangladesh से जुड़ी Illegal migrants की खबर निकलकर सामने आ रही है और इन online news reports के मुताबिक कुछ बांग्लादेशी नेशनल्स इंडियन डॉक्यूमेंट्स पर भारत से होकर बाहरी मुल्कों में जॉब्स के लिए गैर कानूनी तरीके से प्रवेश करते हैं। ऐसे में हाल ही में आई news reports के मुताबिक मुंबई पुलिस ने कुछ ऐसे अवैध तरीके से भारत के डॉक्यूमेंट्स पर ट्रेवल करते हुए बांग्लादेशी नेशनल्स को धर दबोचा है। और उस खबर के मुताबिक ये बताया जाता है, ये लोग पहले किन्हीं एजेंट्स के थ्रू Bangladesh से भारत में दाखिल होते हैं, जिसके बाद भारत में रहकर अवैध तरीके से भारतीय पासपोर्ट को हासिल कर बाहरी मुल्कों में काम की तलाश में जाने का प्रयास करते हैं, जिनमें खास तौर से ये मिडिल ईस्ट कंट्रीज में इंडियन डॉक्यूमेंटेशन पर जाने का प्रयास करते हैं, जिनमें कई लोग अवैध तरीके से जाने के मंसूबों में सफल भी बताए जाते हैं। और ऐसे गैर कानूनी Illegal migrants की रोकथाम के लिए सरकारें भी अपने स्तर पर काफी प्रयास करती दिख रही हैं। और खास तौर से जब नेशनल सिक्योरिटी की बात आती है, जिसपे भारत हमेशा अपना कड़ा रुख लेता हुआ नजर आता है। ऐसे में जहां एक विशाल देश भारत, जो कहीं समुद्र तो कहीं पहाड़ तो कहीं थल से लगती हुई अपनी विशाल इंटरनेशनल बाउंड्रीज की रक्षा करने के चलते नई स्ट्रैटेजीज, आधुनिक वेपन्स, इक्विपमेंट्स और एक बेटर स्ट्रैटेजिक फोर्स के साथ अपनी प्रगति की गति को बढ़ाता हुआ आगे नजर आ रहा है। इस उम्मीद के साथ कि भविष्य में भारत की इंटरनेशनल बाउंड्री से जुड़ी हर चुनौती के जवाब को सटीक तरीके से प्रभावकारी बना सके। जय हिंद, जय भारत। ये थी द TRUE HUNT चैनल की हाल ही में आई न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स के आकलन से की गई Illegal Bangladeshi migrants के संदर्भ में एक न्यूज रिपोर्ट। और ऐसे अपडेट्स देखने के लिए जुड़े रहिए द TRUE HUNT से।